यामा ने F G S V four के ice fluo vermilion white colour और मैट ग्रीन कलर को first time Bharat mobility auto expo में शोकेस किया था और वो वीडियो भी मैंने शूट करके आपको दिखा दी थी। बाइक का डिटेल वॉक अराउंड रिव्यू था और उस टाइम पे यामा के जो ऑफिशियल्स थे उन्होंने हमें यही अपडेट दी थी कि बाइक 10 फरवरी के आसपास मार्केट में ऑफिशियली लॉन्च हो जाएगी। लेकिन अभी तक दोनों बाइक्स का हम दोनों कलर्स का वेट करते आ रहे हैं, अभी तक मार्केट में लॉन्च हुए नहीं हैं। सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। मेरा नाम है Deepak, welcome back to K2K Motovlogs. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं F G S V four white colour और मैट ग्रीन कलर के बारे में। बाइक मार्केट में कब तक लॉन्च होगी, कैसे इसके अंदर फीचर्स आएंगे, लुक्स, डिजाइन और स्टाइल कैसे होंगे। तो आप में से काफ़ी सारे भाइयों के डीएम आए थे, कमेंट्स आए थे कि भाई आपने फेक इन्फॉर्मेशन दी है, लेकिन यार यामा वालों ने हमें जो अपडेट दी थी मैंने वही अपडेट आपके साथ शेयर की थी। सो यामा ने क्यों उन दोनों कलर्स के लॉन्च को डिले किया है वो यामा ही जानती है, लेकिन दोनों कलर्स देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। सबसे पहले ice fluo vermilion white colour के बारे में अगर बात करें तो बाइक व्हाइट कलर में यार देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। जैसे कि यामा की एम टी फिफ्टीन का आइस फ्लो वर्मिलियन कलर था, ये बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही सेम कलर है। Matte white colour fuel tank के ऊपर दिया गया है। जो एलईडी हेडलाइट का काउल है उसके ऊपर भी वही सेम मैट व्हाइट कलर है, लेकिन बाइक का फ्रंट फेंडर और रियर फेंडर के ऊपर मैट ब्लैक कलर है। लेकिन टैंक श्राउड्स के ऊपर जो एक ग्रिल है उस पर पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग आपको देखने को मिल जाएगी। और बाइक को सबसे इंटरेस्टिंग क्या बना रहा है उसके अलॉय व्हील्स। अलॉय व्हील्स के ऊपर नियॉन ऑरेंज कलर दिया गया है, जिसकी वजह से बाइक दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। बाकी बाइक के अंदर सेटअप तो वही है सेम, सस्पेंशन आपको टेलीस्कोपिक टाइप के ही मिलेंगे फ्रंट में, रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन है। लेकिन बाइक का सबसे बेस्ट पार्ट है इसके इंजन रिफाइनमेंट, इसकी माइलेज, इसकी सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर्स और कंफर्ट। सिंगल पीस सीट है बाइक में, पिलियन और राइडर दोनों के लिए काफ़ी कंफर्टेबल रहती है। हंड्रेड सेक्शन का फ्रंट में टायर है, वन फोर्टी सेक्शन का रियर में टायर है। सेगमेंट में सबसे अच्छे super wide tubeless tyre bike के अंदर आते हैं, लेकिन सेगमेंट में सबसे लीस्ट पावरफुल है क्योंकि ट्वेल्व पॉइंट फोर पी एस की पावर है, थर्टीन पॉइंट थ्री न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क है। सो one fifty one sixty C C segment के अकॉर्डिंग तो यार बाइक के अंदर पावर और टॉर्क उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन अगर आपकी प्रायोरिटी है इंजन रिफाइनमेंट और स्मूथनेस तो फिर इस बाइक के साथ आप जा सकते हो, क्योंकि माइलेज बाइक में 55 किलोमीटर पर लीटर के आसपास की आपको मिल जाएगी। एम टी फिफ्टीन वाला सेम इंस्ट्रूमेंट कंसोल है इस बाइक में, और एक अपडेट ये भी आ सकता है कि कंसोल में गियर पोजीशन इंडिकेटर आ सकता है जो पहले वाले वेरिएंट्स के अंदर नहीं आता था। सो गियर पोजीशन इंडिकेटर अगर इंस्ट्रूमेंट कंसोल में आ गया तो ये भी काफी अच्छा अपडेट रहेगा बाइक में। और दूसरा जो कलर है मैट ग्रीन, उसमें बाइक के फ्यूल टैंक और हेडलाइट काउल के ऊपर मैट ग्रीन कलर दिया गया है जो स्पार्कल्स के फिनिशिंग के साथ में दिया गया है, लेकिन फ्रंट फेंडर और रियर फेंडर के ऊपर मैट ब्लैक कलर है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग है बाइक के alloy wheels, neon green colour के अलॉय व्हील्स हैं जो काफी फंकी लुक दे रहे हैं बाइक को। दोनों ही कलर्स के अंदर जो बाइक की सबसे यूनिक चीज है वो अलॉय व्हील्स ही है। अलॉय व्हील्स की वजह से दोनों बाइक्स काफी फंकी सी लग रही हैं। सो प्राइस और लॉन्च डेट के बारे में बात करें तो दोनों बाइक्स का एक शोरूम प्राइस एक लाख तीस हजार रुपए के आसपास रहेगा और एक लाख पचास हजार रुपए के आसपास इसका ऑन रोड प्राइस रहेगा दिल्ली में। यामा ने दोनों बाइक्स का लॉन्च डिले जरूर किया है, लेकिन दोनों बाइक्स मार्केट में लॉन्च जरूर होंगी क्योंकि यामा ने शोकेस की है तो मार्केट में यार ये जरूर आएंगी, क्योंकि उस टाइम पे यामा ने एफ जी एक्स के भी दो नए कलर्स शोकेस किए थे और कुछ ही टाइम बाद वो दोनों कलर्स मार्केट में आ गए थे। So F G S V four का व्हाइट कलर और मैट ग्रीन कलर भी डेफिनेटली मार्केट में लॉन्च होगा।
और जून या फिर जुलाई के आसपास यामाहा इन दोनों बाइक्स को लेके आ सकती है, क्योंकि यामाहा की कोई भी न्यू बाइक मार्केट में अभी तक लॉन्च हुई नहीं है। तो जून या फिर जुलाई के आसपास दोनों बाइक्स के लॉन्च होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। सो दो से तीन महीने के आसपास अगर आप वेट कर सकते हो तो आपको वेट कर लेना चाहिए, नहीं तो आप किसी और बाइक की तरफ भी शिफ्ट हो सकते हो, कोई और बाइक परचेज कर सकते हो। तो जो जो भाई वेट कर रहे थे F Z S V four के वाइस फ्लो वर्मिलियन कलर और मैट ग्रीन कलर का, तो भाई आपको 2024 के मिड तक का वेट करना पड़ सकता है। जून जुलाई के आसपास बाइक मार्केट में आ सकती है और प्राइस एक लाख तीस हज़ार रुपये के आसपास रहेगा। स्मार्टफोन कनेक्टिविटी वाले फीचर्स बाइक के अंदर रहेंगे, ट्रैक्शन कंट्रोल भी आएगा, लेकिन सिंगल चैनल एबीएस के साथ में आएगी बाइक, डुअल चैनल एबीएस का कोई भी ऑप्शन नहीं होगा बाइक में। तो ये थी सारी update Yamaha F Z S V four white colour और मैट ग्रीन कलर के बारे में। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कुछ भी वीडियो में पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर सकते हो और अपने भाई को Instagram पे फॉलो भी कर सकते हो at the rate K two K moto vlogs पे। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.